बॉरिंग, आज के टॉपिक में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, जो D-block element होती है, उनकी oxidation number किस तरीके से change होती है, उनके oxidation number से related ये topic होगा, तो सबसे पहली सी जो समझने की है, D-block element का जो electronic configuration होता है, वो ns square, n-1, n-1 to 10 और आपका ns square ये electronic configuration होता है, हमारे पास दो तरीके क orbitals होते है, orbitals यहां पर use होते है, एक s orbital होता है, एक d orbital होता है, तो ये दोनों तरीके के electron होता है, अपनी oxidation state को, so करने की stable बनने के रिए, दोनों तरीके के electron हो सकता है, इसमें, it may use electron of the d orbital, दोनों का इस्तमाल हो सकता है, this is the stability, that's why they have different oxidation state, इसलिए उनके क्या होती है, अलग-अलग क्या होती है, oxidation state होती है, तो इस oxidation state को समझना पढ़ेगा, हमें कि किस तरीके से oxidation state होगी, तो सबसे पहले देखिए, 3D series में, science teacher, वीना कुमारी, मागे, फरारी, कोई नहीं, कुछ जाने, this is 3D element 3D series, in 3D series, you are going to through the scandium, scandium so, plus 3 oxidation state, why titanium so, scandium only plus 3, titanium plus 2, titanium plus 2, plus 3, plus 2, plus 3, titanium will sow plus 3, plus 2, plus 3 and plus 4, vanadium plus 2, plus 3, plus 4, plus 4, Chromium will sow plus 2, plus 3, plus 4, plus 5 and plus 6 Magnesus will sow plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6, plus 7 Iron will sow plus 2, plus 3 and plus 6 also Cobalt will sow nickel, copper Cobalt will sow plus 2, plus 3, plus 4 Nickel will also plus 2, plus 3, plus 4 This will sow plus 1, plus 2 Copper sow, copper sow to oxidation state Plus 1 and plus 2, zinc sow only plus 2 oxidation state So, this is what I have done 3D series oxidation state How do you know? If I have a configuration of this 3D14S2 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 Chromium 3D14S2 4S2 4S2 3D14S2 4S2 4S2 5S2 5S2 3D14S2 5S2 3D14S2 6S2 3D14S2 5S2 8S2 5S2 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 6S2 वाद में इसको discuss करेंगे किस तरीके से आप देखें में कितने इलेक्ट्रॉन है इसे निकालेगा और एक इलेक्ट्रॉन इधर से निकालेगा तो इसकेंडियम एक oxidation state सो करेगा एक oxidation state सो करेगा वह दाएगा आपका 3 oxidation state अगर यह से दो एलेक्ट्रोन को लूज करें तो 3D1 उसका इलेक्ट्रोनिक और 3D1 में वह मोर इस्टेवल नहीं होगा तो मोर इस्टेवल नहीं होगा इसलिए वह से पेकी ऑक्षिदेशन स्टेट के बारे में कुछ चीजां हमें समझनी है वह हम समझने की कोसिश करता है कि सर अक्सिदेशन रिलेटेट्स और स्टेट से रिलेटेट्स कुछ पॉइंट आपके साथ डिसकस करूंगा जिन मैं से मैं आपका पहला पॉइंट आपको भी पेन टेक यौपी एंट पेन आपको पॉइंट को लिखे जो पहला पॉइंट हो गया है कि 3D 3D स्रीज में कि जो आ अगर जोपि एकसेब्ट एकसेप्ट इसकेंडियम अगर सकेंडियम को छोड़दिया जाए तो सभी एलिमिंट की जो मोस्ट स्टेवल ऑप सीडेसन स्टेट है वह वह प्लस टू होता है फ्लस दू में कॉंप्लेक्स इस उनके बेतर तरीके से फ्लस टू प्लस में प्लस color a configuration था n-1d 1-10 and n-нали-s² यज़ और वो इदर से एलेंक्ट wz लूज्स करेगा इदर से लुस करेगा तो वहमथब बनेंगे अग्लिःज बनेंगे अगर वह करता है तो compound कैसे बनेंगे covalent compound बनेंगे bond गोईकि तो दूसरा कण कोई होगी दूसरा जो-पॉइंट हो गया है आपका अगर डो अकोई क्सिधेशन कोई कॉंपलेक्ट है तो यो बॉंटिंग होगी वह आयो narrative आञक्ति कमपाउंड बनाएगा कि मापने कम बनाएगा है और oxidation में तो compound कैसे हुगा कोवलेंट जाएंगे और इदर कैसे होगा अब आपको पास एक्चुलिय आप पूछेंगे ऐसा क्यों कियो हो रहा है क्योंकि आपको पास low energy की जोरक पड़ेंगे तो एस एलेक्ट्रोन निकालने के लिए आपके पास कम इनर्जी की जोरक पड़ेगी तो इन लोर ऑक्सिडेशन इस्टेट जो बॉंदिंग होगी जो बॉंड बनेंगे वो कैसे बॉंड होंगे आयनिक ऑक्सिडेशन इस्टेट हो जाएंगे दो पॉइंट हो गया है अगला सब संदेशन इस्टेट ओगी मेक्सिमam ऑगया हैं मेगनी की मैक्सिम प्लस ऐवन प्लस सेवन का मतलग अगर आप करेंगे तो 3D 5 और 4S2 को इसक्वाइब यह गूरेशन है अब मैक्सिमुम कैसे पता दो और 5 कितने हो गया साथ तो मैक्सिमुम अक्सिदेशन स्टेट कितनी हो गई प्लस 7 हो गई है थिक प्लस 7 ऑक्सिदेशन स्टेट हो गया से जैसे जैसे आपके पास नंबर ऑफ अनपेयर एलेक्ट्रों बढ़ते जाएंगे ऑक्सिदेशन स्टेट भी बढ़ती जाएंगी जैसे देख लीए आप एमन जो फैमली है उसकी क्या होती है मैक्सिमुम ऑक्सिदेशन स्टेट होती है और रूथेनियम यह दोनों प्लस 8 ऑ और 5D का तो उसकीदेशन स्टेट करेगी है आपके के मिडल ऑंप डसरीज पर आपकी ऑक्सिदेशन श्टेट बढ़ताएगी चार पोईंट होगे पोईंट लिखते जाए आप पांच वाजिवा जो पॉइंट हो गया है पांचवा पॉइंट क्या है अगर आप देखेंग फिफ्थ प्विंट, अग्र आप D-block Instrument को ली लीजिए, जैसे आपके पास हो गया है, for, for D-block, for D-block, D-block Internion, difference, difference इंदेन, difference between two oxidation state is oxidation, इस्टेट इस ट्रेट इस प्लस वन वर्णका होता है वल्ट फॉर वाइल और पी ब्लॉक पी ब्लॉक इस एद प्लस तू अगर आप देखिए डी ब्लॉक में दो शीडेशन इस टीज़ का डिफरेंस कीतने गई किसी बात कर रहे थे आप कर रहे हैं यह से सो कर रहा था प्लस थी फॉर प्लस फार फ़ाइब प्लस सिक्स टैवाइब से तो देखें दो किसी भी चिंटर के बीच अंतर जब कितने का है एक का अंतर है जबकि आप एसल लेते हैं यह पी ब्लॉक एलिमेंट है इसकी अग्षटेशन इस्टेट प्लस तोर प्लस जार अंतर कितने का हो गया है आपके पास दो का दो का अंतर हो गया है तो यह वह इंपोर्टेंट पॉइंट है कि जो से जिसे हमें नोट आउट करना है अब अगला पॉइंट हो गया है नेक्स पॉइंट हो गया है कि आपका डी ब्लॉक इलिमेंट डी ब्लॉक एलिमेंट element can form, can form, form compound in low oxidation state, low oxidation state like zero also. बट्लीगंड उडबी लिए शुड बी बी शीगमा डोनल पाई एक्सेप्टर पोईंट हो गया है अगा निय्क का पैसेप्टर है तो आपके जो कॉंप्लेक्स बनेंगे वह आपका जीर निस्ट्डेशन श्टेट में भिस्ट्रेवल हो जाएंगे जैसे हो गया आपका NICU Whole phone यहां पे आपने